हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Vinit Education पे। दक्षिण भारत का इतिहास सीरीज में मैं आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। ये पार्ट दूसरा वीडियो है दक्षिण भारत का। यदि आप पहला वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप उसे देख सकते हैं। साथ ही साथ यदि आप हमारा यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह का बेनिफिशियल वीडियो हमेशा आते रहेगा, जिससे आप लोग को काफ़ी बेनिफिट पहुंचेगी। और इतिहास को, किसी भी इतिहास को समझने के लिए कम से कम आप तीन चीज़ ध्यान रखें। तीन चीज़ों का प्रश्न हर जगह उठाएं, कब, क्यों और कैसे। यदि आप इन तीन चीज़ों के बारे में जान गए तो इतिहास आपकी मुट्ठी में होगी, चाहे तो वो दक्षिण भारत का इतिहास हो या मध्य भारत का या प्राचीन भारत का। और इस तरह का प्रश्न मैं हमेशा अपना वीडियो में बताता हूँ। दक्षिण भारत के इतिहास में, तो दक्षिण भारत के इतिहास के क्रम में पिछले वीडियो में हमने मूल रूप से दक्षिण भारत के प्रारंभिक वंश अर्थात संगम वंश के वंशों को पढ़ा था। पहले हम लोग परिचय के रूप में इसको देखेंगे, इसके बाद भौगोलिक स्थितियां को देखेंगे कि किस क्षेत्र में कौन सा वंश उभर कर आते हैं, फिर बारी बारी से सभी वंशों को पढ़ेंगे तथा उससे पूछे वा-, जाने वाले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को पर फोकस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इससे पहले मैं आप लोगों को पहले भौगोलिक स्थितियां के बारे में बता देता हूं कि कौन से क्षेत्र में कौन सा वंश उभर कर आते हैं। तो देखिए, पल्लव वंश सबसे पहले जो है संगम वंश की समाप्ति के बाद पल्लव वंश का उदय होता है। तो जो पल्लव वंश का जो क्षेत्र था, पल्लव वंश, पल्लव वंश का जो क्षेत्र था वो कृष्णा कावेरी नदी के बीच का क्षेत्र था, कृष्णा कावेरी के। इसके बाद जो है वातापी का चालुक्य, चालुक्य वंश का उदय होता है। और इसमें सबसे पहले वातापी का चालुक्य, वातापी का चालुक्य जो था वो पश्चिम तटीय क्षेत्र जिसमें कर्नाटका महाराष्ट्र के क्षेत्र है वहाँ पे इनका उदय होता है। इसके साथ साथ वेंगी के चालुक्यों का भी उदय होता है। इसके ही समकालीन था, पल्लव के ही समकालीन था। वेंगी के चालुक्य के बाद हम लोग महाराष्ट्र के क्षेत्र में उदय होने वाले राष्ट्रकूट वंश के बारे में पढ़ेंगे। तो चालुक्यों के पतन के बाद राष्ट्रकूट वंश का उदय होता है महाराष्ट्र के क्षेत्र में। इसके बाद हम लोग कल्याणी के चालुक्य वंश के बारे में पढ़ेंगे और फिर सबसे राष्ट्र लास्ट में तमिलनाडु के क्षेत्र में उदय होने वाला वंश के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए बैकग्राउंड देख लेते हैं थोड़ा सा। तो पल्लव की यानी पल्लव वंश की स्थापना उस समय हुई थी जब सातवाहन वंश का पतन हो रहा था। पल्लव वंश कृष्णा नदी के दक्षिण में स्थित था। इस वंश ने अपनी राजधानी कांची को बनाया था। पल्लव की राजभाषा संस्कृत हुआ करती थी। इसकी जो राजभाषा हुआ करती थी वो संस्कृत थी। पल्लवों का संस्थापक बप्पा देव थे, लेकिन कहीं-कहीं श्री विष्णु दिया जाता है, बट इसका राइट आंसर होगा श्री विष्णु ही।
बट पल्लवों का जो वास्तविक संस्थापक है वो सिंह विष्णु को माना जाता है। तो अगर आप लोग से पूछे कि पल्लवों का संस्थापक कौन है तो वो बप्पा देव को मानेंगे, बट यदि वास्तविक संस्थापक बोले तो वो सिंह विष्णु को। तो सिंह विष्णु ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। इसकी राजधानी मैंने अभी भी बताया कि इसकी राजधानी कांची थी, जो तमिलनाडु क्षेत्र में हुआ करती थी। इसका जो प्रमुख शासक था, जो इसको बोल सकते हैं कि इसका जो वास्तविक संस्थापक था वो सिंह विष्णु को क्यों माना जाता है, तो सिंह विष्णु ने सबसे पहले अपने साम्राज्य सीमा का विस्तृत किया, यानी विस्तार किया था, और इस जो अपनी सीमा को बढ़ाकर कावेरी नदी तक ले गया था, इसलिए इसको वास्तविक संस्थापक के रूप में देखते हैं। तो और इसका नेक्स्ट देखते हैं कि सिंह विष्णु जो था वो वैष्णव धर्म का अनुयायी था, ये वैष्णव धर्म को मानने वाला था सिंह विष्णु। सिंह विष्णु के दरबार में भारवी नाम का लेखक रहा करता था, जिसने किरातार्जुनीयम की रचना की थी। यहाँ पे मैं दिया हुआ कि किरातार्जुनीयम के लेखक भारवी थे, जो सिंह विष्णु के दरबार में रहा करते थे। तो ये क्वेश्चन बहुत बार प्रीवियस ईयर का जब क्वेश्चन आप लोग उठाएँगे तो ये बहुत जगह रहेगा कि किरातार्जुनीयम के लेखक जो थे भारवी, वो किसके दरबार में रहते थे, तो वो सिंह विष्णु के दरबार में रहते थे। सिंह विष्णु ने ही, यानी इसके शासनकाल में ही मामल्लपुरम में वराह मंदिर का निर्माण हुआ था। मामल्लपुरम में आदि वराह गुफा या वराह मंदिर का निर्माण सिंह विष्णु के काल में ही हुआ था। सिंह विष्णु एक महान प्रतापी शासक था, जिसने चेर, चोल, पांड्य वंश के राजाओं को युद्ध में परास्त किया था। इसके बाद महेंद्र वर्मन शासक बनकर आते हैं। महेंद्र वर्मन एक महान कवि एवं संगीतज्ञ था। शुरुआत में वह जैन धर्म का अनुयायी था, पर बाद में अप्पर, बाद में तमिल संत अप्पर के प्रभाव में आकर शैव धर्म का अनुयायी बन गया था। तो और एक और बात महेंद्र वर्मन से आता है कि महेंद्र वर्मन के शासनकाल में चालुक्य नरेश पुलकेशन द्वितीय ने आक्रमण किया था और पल्लव शासक महेंद्र वर्मन को युद्ध में पराजित किया था। यहीं से पल्लवों और चालुक्यों के बीच में युद्ध की शुरुआत हो जाती है। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा एक बात, दक्षिण भारत में, दक्षिण भारत में ऐसा आक्रमण लगभग होते रहता था। क्यों होता था? इसके दो कारण थे। एक तो साम्राज्य विस्तार करना, अर्थात एक दूसरे के क्षेत्र को जीतकर अपने क्षेत्र में मिलाना, और साम्राज्य विस्तार के लिए मुख्यतः उन क्षेत्रों पर आक्रमण किया जाता था वो जो सबसे उपजाऊ क्षेत्र हो। एग्जाम्पल के रूप में उस समय दक्षिण भारत का कृष्णा के दो दोआब क्षेत्र हैं, वो दक्षिण भारत का सबसे उपजाऊ क्षेत्र था। और दूसरा जो आक्रमण का मुख्य कारण था वो धार्मिक कारण था, क्योंकि दक्षिण भारत में कहीं-कहीं वैष्णव धर्म को मानने वाले थे तो कहीं-कहीं शैव धर्म को मानने वाले। तो वैष्णव धर्म वाले शासक शैव धर्म को, शैव धर्म के साथ लड़ाई करते थे और शैव धर्म को मानने वाले वैष्णव धर्म के साथ युद्ध करते थे। तो इसलिए ऐसा बार बार आक्रमण दक्षिण भारत में हमें देखने को मिलता है। मत विलास प्रहसन की रचना की। तो महेंद्र वर्मन ने मत विलास प्रहसन की रचना की थी, जो पल्लव कांड की महत्वपूर्ण रचना है, यह प्रमुख रचना के रूप में इसे देखा जाता है। इसके बाद जो है वो है पुलकेशिन द्वितीय ने आक्रमण कर इसे परास्त किया था महेंद्र वर्मन को। तो मैंने अभी जस्ट बताया कि महेंद्र वर्मन के शासनकाल में चालुक्य जो नरेश थे पुलकेशिन द्वितीय, वो आक्रमण करता है और पल्लव शासक महेंद्र वर्मन को युद्ध में पराजित करता है। इसके बाद जो प्रमुख शासक के रूप में आते हैं वो नरसिंह वर्मन प्रथम थे। तो नरसिंह वर्मन प्रथम के रूप में अभी देखते हैं तो पूरे पल्लव वंश का सबसे शक्तिशाली शासक अगर कोई है तो वो नरसिंह वर्मन प्रथम था। उसने पुलकेशिन द्वितीय को युद्ध में पराजित किया था और इसे पराजित कर नरसिंह वर्मन प्रथम ने वातापी कोंड की उपाधि धारण की थी। मत विलास प्रहसन की रचना की। तो महेंद्र वर्मन ने मत विलास प्रहसन की रचना की थी, जो पल्लव कांड की महत्वपूर्ण रचना है, यह प्रमुख रचना के रूप में इसे देखा जाता है। इसके बाद जो है वो है पुलकेशिन द्वितीय ने आक्रमण कर इसे परास्त किया था महेंद्र वर्मन को। तो मैंने अभी जस्ट बताया कि महेंद्र वर्मन के शासनकाल में चालुक्य जो नरेश थे पुलकेशिन द्वितीय, वो आक्रमण करता है और पल्लव शासक महेंद्र वर्मन को युद्ध में पराजित करता है। इसके बाद जो प्रमुख शासक के रूप में आते हैं वो नरसिंह वर्मन प्रथम थे। तो नरसिंह वर्मन प्रथम के रूप में अभी देखते हैं तो पूरे पल्लव वंश का सबसे शक्तिशाली शासक अगर कोई है तो वो नरसिंह वर्मन प्रथम था। उसने पुलकेशिन द्वितीय को युद्ध में पराजित किया था और इसे पराजित कर नरसिंह वर्मन प्रथम ने वातापी कोंड की उपाधि धारण की थी। नरसिंह वर्मन, मैंने अभी पहले ही बताया कि सर्वाधिक शक्तिशाली शासक नरसिंह वर्मन जो थे वो पल्लव वंश के प्रथम सर्वाधिक शक्तिशाली शासक थे। पुलकेशिन द्वितीय को पराजित कर वातापी में साम्राज्य का विस्तार कर वातापी कोंड की उपाधि धारण की। तो इससे इसने यानी नरसिंह देव प्रथम ने वातापी को जीतकर वातापी कोंड की उपाधि धारण की तथा वातापी में अपने साम्राज्य का विस्तार किया था। फिर नेक्स्ट है कि हेनसांग का कांची में प्रवेश। तो हेनसांग का कांची में प्रवेश का मतलब है कि इसी के काल में यानी नरसिंह वर्मन प्रथम के ही शासनकाल में चीनी यात्री हेनसांग जो था वो कांची में प्रवेश किया था। जब आप क्वेश्चन पेपर को पलटिएगा तो उसमें बहुत सारा है जो प्रीवियस ईयर में पूछ चुका है क्वेश्चन कि दक्षिण भारत में किसके काल में हिंसांग भारत में प्रवेश किया था या कांची में प्रवेश किया था। तो उस समय कौन शासन काल था, उसमें कौन शासक था दक्षिण भारत का? नरसिंह वर्मन प्रथम।
नेक्स्ट ये देखते हैं, इसने महाबलीपुरम में रथ मंदिर या एकाशी मंदिर, तो नरसिंह वर्मन प्रथम ने महाबलीपुरम में रथ मंदिरों अथवा एकाशी मंदिर का निर्माण नरसिंह देव प्रथम ने ही करवाया था। रथ मंदिरों की संख्या जो है वो सात है। इन्हें ही सप्त पैगोडा के भी नाम से भी जाना जाता है। आप केवल इसे ध्यान से सुनिए, आपको पता भी नहीं चलेगा और आपको याद हो जाएगा। और जब आप एग्ज़ाम में जाइएगा और इस सब्जेक्ट से जब क्वेश्चन पूछेगा तो आप सही करके आइएगा निश्चय ही। तो चलिए देखते हैं। तो महाबलीपुरम, अभी मैंने बताया कि महाबलीपुरम जो तमिलनाडु है उसमें रथ मंदिरों का निर्माण नरसिंह वर्मन प्रथम ने करवाया था। इसे एकाशी मंदिर या सप्त पैगोडा मंदिर के नाम से जाना जाता है। और जो रथ मंदिरों की जो संख्या है वो सात है। तो इतना आप ध्यान दीजिएगा। और मैंने एक और बात बताया था कि नरसिंह वर्मन प्रथम के ही समय हिमसांग जो था वो हिमसांग वो था वो कांची में प्रवेश किया था। इसके बाद नरसिंह वर्मन द्वितीय जो है वो शासक बनकर आते हैं। तो चलिए इस, इनके बारे में देख लेते हैं। तो इसका जो शासनकाल था वो शांति का शासनकाल माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि इनके शासनकाल में स्थापत्य कला का भरपूर स्थाप स्थापत्य कला का भरपूर विकास देखने को मिलता है। तो एग्जाम्पल के रूप में देख लेते हैं। तो मुक्तेश्वर मंदिर का निर्माण ही इन्हीं के काल में हुआ था। वैकुंठ पेरुमाला मंदिर, कैलाशनाथ मंदिर जिसे राज सिद्धेश्वर नाथ मंदिर के नाम से जाना जाता है, उन्हीं इन्हीं सब का निर्माण हुआ है वो नरसिंह वर्मन द्वितीय के शासनकाल में देखने को मिलता है। एक और बात है कि जो कैलाशनाथ मंदिर जिसे राज सिद्धेश्वर नाथ मंदिर बोला जाता है, इस इसी से इसी मंदिर से द्रविड़ स्थापत्य कला की शुरुआत भारत में हुई थी। तो इतना आप ध्यान दीजिएगा कि जो कैलाशनाथ मंदिर है, इसी मंदिर के निर्माण से ही द्रविड़ स्थापत्य कला का जो है वो शुरुआत भारत में हुआ था। नेक्स्ट है, दस कुमार चरित्र के लेखक दांडी इन्हीं के दरबार में रहते थे। तो नरसिंह वर्मन द्वितीय के दरबार में संस्कृत के प्रसिद्ध लेखक जो दंडी थे वो रहा करते थे। इन्होंने दस चरित्र कुमार की रचना की थी, यानी दस चरित्र कुमार की इन्होंने रचना की थी, या दस कुमार भी बोल सकते हैं, दस कुमार चरित्र की रचना की थी। इसके बाद नंदीवर्मन द्वितीय, नंदीवर्मन तृतीय हुए और इस वंश का जो अंतिम प्रमुख शासक रहता है वो अपराजित वर्मन। बाद में जो है वो चोल शासक पल्लव पल्लव साम्राज्य को जीत लेता है और अपने साम्राज्य में मिला लेता है। यहीं के बाद पल्लव साम्राज्य का अंत हो जाता है। तो इसके बाद मैं पढ़ूँगा चालुक्य साम्राज्य। तो चलिए चालुक्य साम्राज्य की ओर चलते हैं।
चालुक्य की तीन शाखा थी, बट यहाँ मैं दो पढ़ूंगा। क्यों पढ़ूंगा? क्योंकि इसके जो समकालीन थे यानी दोनों साथ साथ चल रहे थे, वातापी चालुक्य और बेंगी चालुक्य। वातापी चालुक्य को वातापी चालुक्य को बेंगी चालुक्य क्यों बोलते हैं, पहले यहाँ पर मैं कंफ्यूज आप लोग को दूर कर देता हूँ। तो जिन शासकों ने वातापी को अपनी राजधानी बनाया वो वातापी के चालुक्य कहलाए, तथा जिसने बेंगी को अपनी राजधानी बनाया वो बेंगी के चालुक्य कहलाए। तो आप लोगों को कंफ्यूज ये दूर हो गया होगा कि ये वातापी चालुक्य क्या है और बेंगी चालुक्य क्या है। तो चलिए मैं अभी वातापी के चालुक्य को पढ़ता हूँ। तो वातापी के चालुक्य को बादामी चालुक्य भी कहा जाता है। यह जो राज था वो कृष्णा और तुंगभद्रा नदी के बीच में स्थित था। यह कृष्णा और तुंगभद्रा नदी के नदी के बीच में स्थित था। तो चलिए इसके संस्थापक की ओर देखते हैं। तो इसके जो संस्थापक थे वो जयसिंह थे, बट कहीं कहीं पुलकेशिन प्रथम भी दे देता है, बट इसका सही मानने में जो आंसर होगा वो जयसिंह होगा। इसके जो संस्थापक थे वो जयसिंह थे। तो चलिए पुलकेशिन द्वितीय को देख लेते हैं। तो पुलकेशिन द्वितीय इस वंश का सबसे महान शासक हुआ हुआ। इसने पश्चिमी गंग वंश, कदम वंश और पुष्यभूति वंश के जो शासक थे हर्षवर्धन, उसको पराजित कर परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। पुलकेशिन द्वितीय के बारे में जो जानकारी मिलता है वो हमें सबसे पहले जानकारी मिलता है ऐहोल अभिलेख से, जो रविकीर्ति के द्वारा लिखा गया था। रविकीर्ति के द्वारा यानी रचित किया गया था। पुलकेशिन द्वितीय के बारे में जानकारी रविकीर्ति द्वारा लिखित ऐहोल अभिलेख से हमें मिलती है। तो चलिए हम ये भी ऐहोल अभिलेख के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो ये ऐहोल अभिलेख की जो रचना की थी वो रविकीर्ति ने किया था। ये चालुक्य नरेश पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है। ये जो ऐहोल अभिलेख है वो चालुक्य नरेश पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है। इस लेख की भाषा है जो संस्कृत में लिखा गया है। यह जो है वो जो संस्कृत में लिखा गया है। इस अभिलेख में पुलकेशिन द्वितीय ने हर्ष को पराजित करने का उल्लेख मिलता है और उन्होंने इसमें यह भी लिखा होता है कि पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को पराजित किया और नर्मदा नदी के तट पर जब हर्षवर्धन दक्षिण की ओर बढ़ रहा था तो वहाँ पर चालुक्य से इसका संघर्ष होता है और जो पुलकेशिन द्वितीय है वो नर्मदा नदी नदी के किनारे ही इधर ही रोक देते हैं। पुलकेशिन द्वितीय ने अपने शासनकाल में पल्लव वंश पर आक्रमण किया और पल्लव शासक महेंद्र वर्मन को युद्ध में पराजित किया। इसका बदला इसका पुत्र नरसिंह वर्मन प्रथम ने लिया। इसका बदला नरसिंह वर्मन प्रथम ने लिया। पल्लव वंश का महाप्रतापी शासक नरसिंह वर्मन प्रथम ने इसी पुलकेशिन द्वितीय को श्रीलंका के राजा के साथ मिलकर 642 ईस्वी में पराजित कर उसे अपनी राजधानी बादामी पर कब्जा कर लिया और विजय के बाद नरसिंह वर्मन जो प्रथम थे उन्होंने वातापी कोंड की उपाधि धारण की। तो देखिए ये पूरा जो है वो मैं आपको बता देता हूँ एक लाइन में कि जो पुलकेशिन द्वितीय थे वो जब शासन कर रहे होते हैं तो पल्लव वंश पर यह आक्रमण कर देते हैं और जब पल्लव वंश पर आक्रमण करने के पश्चात महेंद्र प्रथम है उसको युद्ध में पराजित कर लेता है। तो पल्लव वंश का जब शासक महेंद्र वर्मन युद्ध में पराजित हो जाता है तो इसका बदला लेने के लिए इसका पुत्र आता है नरसिंह वर्मन प्रथम। और नरसिंह वर्मन प्रथम क्या करता है कि श्रीलंका के राजा है उसके साथ मिल करके इसने पुलकेशिन द्वितीय को युद्ध में पराजित कर देता है और बा, वातापी कुंड की उपाधि धारण करता है। इसका अंतिम शासक कीर्तिवर्मन था। तो देखिए इसके बाद विक्रमादित्य अगला शासक बनता है और फिर ये अगला शासक बन जाता है और जिसने छः सौ चौवन ईस्वी में इसने पल्लवों से बदला लिया। फिर इसने क्या किया कि पल्लवों से बदला लिया। मैंने आपको पहले ही बताया था कि दक्षिण भारत में इस तरह के युद्ध है जो लड़ते रहता है, होते रहता था। इसके बाद इसके बाद जो है वो कीर्तिवर्मन द्वितीय आता है। कीर्तिवर्मन द्वितीय, यहाँ पर कीर्तिवर्मन लिखा है, कीर्तिवर्मन द्वितीय होगा। कीर्तिवर्मन द्वितीय था जिसे दंती दुर्ग ने पराजित किया और राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की। कीर्तिवर्मन द्वितीय को राष्ट्रकूटों ने पराजित किया। राष्ट्रकूट के जो प्रथम शासक थे, संस्थापक थे, जो दंती दुर्ग थे, उसने पराजित किया और राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की। पुलकेशिन द्वितीय के समय ही बेंगी चालुक्य की स्थापना हुई थी। पुलकेशिन द्वितीय के समय ही बेंगी चालुक्य की स्थापना हुई थी, क्योंकि जो बेंगी के चालुक्य के जो संस्थापक थे विष्णुवर्धन, वो या बोले तो विष्णुवर्धन पुलकेशिन द्वितीय का ही भाई था, जिसे पुलकेशिन द्वितीय ने अपने विजित साम्राज्य का क्षेत्र दे दिया था, जहां पर बेंगी चालुक्यों की स्थापना होती है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दे रहा हूँ कि इसके संस्थापक जो थे वो विष्णुवर्धन थे और इसकी जो राजधानी थी बेंगी, बेंगी कहाँ था तो आंध्र प्रदेश में है। इसी विष्णुवर्धन की पत्नी जो आयना महादेवी है, उन्होंने विजयवाड़ा में जैन मंदिर का निर्माण करवाया था। इसकी जो पत्नी थी यानी विष्णुवर्धन की जो पत्नी थी आयना महादेवी, आयना महादेवी ने ही विजयवाड़ा के जैन मंदिर का निर्माण करवाया था। तो इतना आप ध्यान दीजिएगा। और एक और है कि बेंगी के जो चालुक्य वंश थे वो उनका जो साम्राज्य था वो कृष्णा गोदावरी नदी के मध्य भाग पर था। बेंगी चालुक्य के जो प्रमुख शासक हैं वो हैं जयसिंह प्रथम, इसके बाद इंद्रवर्धन, विष्णुवर्धन द्वितीय, जयसिंह द्वितीय और विष्णुवर्धन तृतीय। इसमें है कि इस वंश का सबसे प्रतापी शासक विजयादित्य तृतीय था। इसने स्वयं को दक्षिणतम का सबसे महा महानतम शासक घोषित किया। इसका मतलब है कि जो दक्षिण, इन्होंने अपने आप को बताया कि दक्षिण भारत का मैं सबसे महानतम शासक हूँ, इन्होंने यही घोषित किया था। और एक और बात है कि आगे चलकर चालुक्य और चोलों के बीच वैवाहिक संबंध हो जाता है और चोलों का प्रभाव बढ़ जाता है, बहुत ही बढ़ जाता है और चालुक्य का धीरे धीरे है वो पतन हो जाता है। इसका मतलब वेंगी के चालुक्य का पतन हो जाता है।
इसमें इम्पोर्टेंट है, नोट पॉइंट है कि जो प्रमुख पंपानाथ या इसको बोल सकते हैं कि पापनाथ मंदिर और विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण कार्य भी चालुक्य के शासनकाल में ही हुआ था। ये दो मंदिर हैं और हैं जो चालुक्य के शासनकाल में हुआ था, पापनाथ मंदिर और विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण है वो चालुक्य के ही शासनकाल में हुआ था। तो I hope दक्षिण भारत का सीरीज आप लोग को काफ़ी पसंद आ रहा होगा। तो यदि अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इसे शेयर कीजिए ताकि इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें और इतिहास को अधिक से अधिक समझ सके। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, जिसमें मैं आप लोग को बताऊंगा राष्ट्रकूट वंश के बारे में और इससे आगे के बारे में। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।